आज हम explain करने वाले हैं डॉन जॉन मुवी को जो साल दोजाग 13 में रिलिजुई थी मुवी की कहानी जॉन नामक एक पॉन एडिक्ट लड़के के बारे में है जिसकी जिन्दगी में एक लड़की आ जाती है वो लड़की जॉन को बदलने की कोशिश करती है उस लड़की के आ जाने के बाद उसके लाइप में क्या क्या चैंजेस आते हैं ये सब जानेंगे हम आगे वीडियो में अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बुलना मुवी सुरू होती है और हम जॉन नामक एक लड़के को देखते हैं जॉन एक पॉन एडिक्ट होता है उसे पॉन देखकर मास्टरबेट करना बहुत पसंद होता है क्योंकि जो चीजे पॉन में होती है वो उन चीजों को रियल लाइप में नहीं कर सकता है जॉन की लाइप में कुछी चीजे थी जिसकी वहाँ परवा करता था पहली है उसकी बोड़ी जिसके लिए वहाँ रोज जिम जाया करता था फिर उसका घर जिसकी सफाई वो अपने हातों से करता था जॉन एक बार टेंडर का काम करता है जिस कारण उसे नई लड़की डुनने में कोई प्रेशानी नहीं होती है जॉन हर एक वीक एक नई लड़की को अपने घर में लाता था और उनके साथ इंटिमेट होता था पर जॉन को इन सबसे ज्यादा मज़ा पॉन देखने में आता है जॉन कई सारी लड़कियों के साथ इंटिमेट होता है लेकिन फिर भी उसे पॉन देखकर मास्टरबेट करने में ज्यादा मज़ा आता है अब हमेशा की तरह जॉन एक दिन कलब में जाता है एक नई लड़की पटाने के लिए यहाँ वो अपने दोस्तों से मिलता है वे सबी मिलकर लड़कियों को रेटिंग नमबर देकर जज़ कर रहे होते हैं तब ही जॉन को वहाँ पर बारबरा नाम की एक खुबसरत लड़की दिखती है जॉन उसे 10 आउट अप 10 नमबर देता है उसके बाद वहाँ उसके पास जाता है वो उसके साथ बात करने लगता है फिर वे दोनों वहाँ पर डांस करने लग जाते हैं डांस के बीच जॉन बारबरा को सैडूस करने की कोशिश करता है और वो उससे अपने साथ इंटिमेट होने के लिए पुछता है लेकिन बारबरा ऐसी लड़की नहीं थी इसलिए वो उसे मना करके वहाँ से चली जाती है बारबरा के जाने के बाद जॉन एक दूसीरी लड़की को पटाता है और वो उसे रूम में लेकर आता है रूम में वे दोनों इंटिमेट होते हैं इंटिमेट होने के बाद भी जॉन आधी रात को अपने लैप्टॉप में पॉन वीडियो देखकर मास्टर वेट करता है और वो कहता है कि पॉन सेक्स से बैटर होती है पॉन में जितनी चीजे दिखाई जाती है वो चीजे रियल लाइप में नहीं हो सकती है अगले दिन जॉन चर्च में जाता है वहाँ पर जॉन अपने गुना कबूल करते हुए कहता है कि इस फिक वो दो लड़कियों के साथ इंटिमेट हुआ है और उसने 17 बार पॉन देखा है उसके बाद जॉन अपनी फैमिली के साथ लंच करने लगता है जाँ उसके फादर की उससे बहस हो जाती है वही उसकी बैन अमेसा मोबैल में लगी रहती है वहाँ कुछ भी नहीं बोलती फिर उसकी मॉम जॉन से कहती है कि वो एक अच्छी लड़की को देखकर उससे साथी कर ले उस रात को जॉन फिर से पॉन देखता है और उसे सही वीडियो ढूनने में सुबह के दो बच जाते है अगली सुबह जॉन का दोस उससे मिलने आता है जॉन उसे बताता है कि उसे वो रैड ड्रेस वाली लड़की काफी पसंद आई थी लेकिन उसे उसका नाम अभी तक पता नहीं था इसलिए जॉन उसी बार में जाकर उस लड़की के बारे में पुष्टास करता है तो उसे पता चलता है कि उस लड़के का नाम बारबरा है उसके बाद वो उसे फेस्बुक पे तोणता है और वो वहां से बारबरा को लंज के लिए बुलाता है अगले दिन बारबरा उससे मिलने आती है और पुछती हैं कि उसे उसका फेस्बुक आईडी कहां से मिला जबकि उसने तो उसे अपना नाम भी नहीं बताया था जॉन सुरू में तो बहाना बनाता है फिर वो बारबरा को सच बता देता है बारबरा भी जॉन को पसंद करती थी इसलिए वो उसे रोमेंटिक मूवी देखने ले जाती है लेकिन जॉन को मूवी देखना अच्छा नहीं लगता था उसे लगता था कि मूवी बच्चों के लिए होती है वोई बारबरा को ये मूवी बहुत पसंद आती है हौल के बाहर आने के बाद वे दोनों वहाँ पर किस भी करते हैं फिर बारबरा अपने घर चली जाती है जॉन चर्स में जाकर कबूल करता है कि उसने इस फिक सिरफ एक लड़की को किस किया है वह उसने 22 पार पॉन देखा इसके बाद जॉन फिर से बारबरा के साथ डेट पर जाता है वहाँ पर वो बारबरा के साथ इंटिमेट होने की कोशिश करता है लेकिन बारबरा उसके साथ सिरियस रिलेशन्शिप में आना चाती थी इसलिए वो कहती हैं कि वो उसके दोस्त और फैमिली से मिलना चाहती है उसके बाद वहां जॉन से कहती हैं कि वो नाइट क्लास लेना सुरू कर दे ताकि वो बार्टेंडर का काम चुड़ कर कोई ढंकी जॉब कर सके जॉन भी उसकी सारी बाते मान लेता है फिर वो उस रात बार्बरा की फोटो देखकर मास्टर बेट भी करता है जिससे हमें ये पता चलता है कि वो बस बार्बरा के साथ इंटिमेट होना चाहता है और वो सायथ उससे प्यार नहीं करता इसके बाद कई दिन बीच जाते हैं और जॉन भार्बरा को अपने दोस्तों से मिलवाता है और वो भार्बरा की फ्रेंड से भी मिलता है इनके रिलेशनसिप को एक मैना हो गया था लेकिन अभी तक बारबरा जॉन को अपने साथ इंटिमेट होने नहीं देती थी जॉन अपनी फैमिली को भी बता देता है कि वो बारबरा नाम की लड़की से प्यार करता है और ये सुनके उसकी माँ काफी खुश होती है एक दिन जॉन के कलाश के दोरान बारबरा उससे कॉल करती है और उससे कहती है कि आज रात वो उसके साथ घर आ रही है ये जानकर जॉन काफी खुश होता है क्योंकि फाइनली आज वो उसके साथ इंटिमेट होने बाला था कलास के गेट पर जॉन को इस्टर नाम की लड़की रोते हुए मिलती हैं लेकिन जॉन उसे इगनोर कर देता हैं और घर जाकर फाइनल वो बारबरा के साथ इंटिमेट होता हैं लेकिन हमिस्ता की तरह जॉन को उतना मजा नहीं आता है इसलिए वो रात को फिर से पौन देखन वहां बारबरा से वादा करता हैं कि वो कभी भी पौन नहीं देखेगा ये सुनकर बारबरा रुख जाती हैं लेकिन ये सब होने के बाबजुद भी जॉन पौन देखना जारी रखता हैं अब क्यूंकि बारबरा उसके घर पे आती रहती थी तो जॉन अपने मोबाइल पर पौन देखने लगता है लेकिन एक दिन क्लास में इस्टर नाम की लड़की उसे पौन देखते हुए देख लेती है वो उसके पास आकर उससे बात करने की कोशिश करती है लेकिन जॉन उस पर ध्यान नहीं देता इसके बाद जॉन बारबरा को अपनी फैमिली से मिलाने ले जाता है और उसकी मौम को भी बहुत पसंद आती है बारबरा जॉन के सार्ट चर्च वे जाती है जहां जॉन फादर से कंफेंस करता है कि वो इस वीक साथ बार इंटिमेट हुआ है लेकिन उसने इस पूरे वीक में एक बार भी पॉन नहीं देखा है फिर उसी दिन कलास के दौरान इस्टर जॉन को एक एडल्ट बुक देती है और कहती है कि साइद ये उसके काम आएगी जॉन कहता है कि उसे इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि उसके पास कल फ्रेंड है और उसे पॉन देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं है कुछ दिन बाद जॉन बारबरा के साथ सौपिंग करने जाता है जॉन उससे कहता है कि उसे गर साफ करने के लिए कुछ सामान खरीदने है जब बारबरा को पता चलता है कि जॉन अपने गर की सफाई खुद करता है तो वो फिर से गुस्सा हो जाती है और कहती हैं कि ये काम उनका नहीं बलकि एक हाउस कीपर का है इसलिए वो आपसे करकी सफाई करना बंद कर दे जॉन उसे समझाने की कोशिश करता है कि उसे अपना घर और उसके सफाई करना बहुत पसंद है और उसे एक काम करने में कोई सर्म मैसूस नहीं होती लेकिन बार बरा कहती हैं कि उसे कोई फरक नहीं पड़ता वो आज के बाद सफाई का काम खोद नहीं करेगा और मजगूरी में जॉन को उसकी बात माननी पड़ती हैं उसी साम को इस्टर जॉन से कलास के नोट मांगती हैं और फिर वो उसकी फैमिली और गल्फ्रेंड के बारे में पुषने लगती हैं लेकिन ये सुनकर जॉन को गुष्सा आता हैं और वो अपने नोट छीनके वहाँ से चला जाता हैं उसके बाद वहाँ अपने घर जाता हैं जहां बारबरा किसी बात पर उससे गुष्सा होकर बैठी हुई थी वो जॉन से कहती हैं कि तुमने मुझे जूट बोला मैंने तुमारी ब्राउजर हिस्टरी चेक की हैं तुमने अभी तक पौन देखना नहीं छोड़ा हैं तरसल जॉन ने आज तक अपनी ब्राउजर हिस्टरी को डिलेट नहीं किया था क्योंकि उसे लगता था कि बारबरा उसके प्राइबिट चीजों को चेक नहीं करेगी जॉन उसे समझाने की कोशिश करता है कि पौन देखना नॉर्मल बात है और इससे कोई भी गलत बात नहीं है वो बारबरा से कहता है कि मूवी देखना और पॉन देखना सैम होता है लेकिन बारबरा उसकी एक बात नहीं सुनती और वो जॉन से ब्रेक अप करके वहाँ से चली जाती है लेकिन बारबरा के जाने के बाद भी वो नई सुदर था और वो और ज्यादा पौन देखने लगता है उसे ए सिंगल लाइफ बैटर लगने लगती है क्योंकि वो जो चाहे कर सकता है और उसे कोई रोपने वाला भी नहीं है जोन अपने कुछ दिन ऐसे ही बिता देता है एक दिन जोन बार में जाता है वहाँ पर वो अपने दोस्तों को बता देता है कि उसने बारबरा को छोड़ दिया है वहाँ पर वो एक लड़की से मिलता है और वो उसे घर लाकर उसके साथ इंटिमेट हो जाता है अगले दिन ड्राइब करते समय जॉन बीना बाद के अपने सामने वाले ड्राइवर पे गुस्सा हो जाता है और उसकी कार के कलास को भी तोड़ देता है इसके बाद वो चर जाता है और फादर से कनफेंस करता है कि पता नहीं आज क्यों उसे इतना गुस्सा आ गया कि उसने एक कार के कलास को ही तोड़ दिया और साथ ही उस विक्स उसने 35 वार पौन देखा कनफेंस करने के बाद जॉन अपनी फैमिली के साथ लंज करने जाता है लेकिन वो उन्हें इसके बारे में नहीं बताता कि उसका और बारबरा का प्रिक अप हो गया है घर जाकर वो फिर से लगता है तब ही जॉन का दोस्त बाबी उसके घर आता है सुरू में जॉन उसे वहाँ से चले जाने को बोलता है और कहता है कि वो बीजी है लेकिन फिर भी बाबी उसके घर के अंदर आ जाता है और पुशता है कि उसने एक बंदे की कार के गलास को क्यों तोड़ दिया और उसका और बारबरा का ब्रेक अप कैसे हो गया जॉन उसे बताता है कि उसने उसे पॉन देखते हुए पकड़ लिया था और उससे ब्रेक अप कर लिया था ये सुनकर बॉबी को भी यकिन नहीं होता कि इतनी छोटी से बात के लिए बारबरा ने जॉन को छोड़ दिया इसके बाद जॉन कलास जाता है कलास के बाद वह इस्टर से मिलता है और फिर बेद दोनों उसके कार में इंटिमेट भी होते हैं इंटिमेट होने के बाद जॉन इस्टर को बारबरा के बारे में भी बताता है इस्टर उससे पुछती हैं कि ऐसा कौन सा दिन था जिस दिन उसने पौन नहीं देखा और क्या उसने कभी इसे छोड़ने का सोचा जौन कहता है कि उसे याद नहीं लेकिन वो जब चाये अपने आपको रोक सकता है उसे कोई addiction नहीं है वो पौन इसलिए देखता है क्योंकि उ मास्टर बेट कर सकते हो और फिर अगले दीन जोन पौन ना देखने की खुशिश करता है इससे उसे काफी मुश्किल होती है उस साम जोन इस्टर से मिलता है और वो दोनों उसके घर चले जाते हैं जोन इस्टर को बताता है कि उसने पूरे विक पौन नहीं देखा लेकिन वो मास्टर बेट भी नहीं कर पाया, वो यहां कबूल भी करता हैं, कि उसे पॉन का एडिक्षन हो गया, इस्टर उसे समझाती हैं, कि उसे पॉन इसलिए पसंद है, क्योंकि उसने कभी अपने पार्टनर को समझने की कोशिश नहीं किया है, और उसने हमेशा अपने मजे के बारे में सोचा है, इसके बाद इस्टर जॉन से कहती हैं, कि उन दोनों को साथ में नहाना चाहिए, लेकिन इस्टर जब अपना टौवल लेके नहाने जाता हैं, तो इस्टर रोने लगती हैं, वो नहाकर आता हैं और इस्टर से फुषता हैं कि वो हमेशा रोती क्यों रहती हैं, इस्टर बताती हैं कि उसका हजबेंट और बेटा लगपक एक साल पेले एक कार एक्स्टिडन पे मर गए थे, जिसका उसे आज भी दूख है, और इसके बाद जॉन और इस्टर दोनों इंटिमेट होते हैं, इस बार जॉन काफी इंजॉय करता हैं और ऐसा फिल अब तक उसे कभी भी नहीं हुआ था, अब से जॉन पॉन देखना बन कर देता हैं, और अब वो चोटी-चोटी बातों पर गुष साब भी नहीं करता है, वो चर्च में जाकर कनफेंस करता हैं, कि उसने पिछले हफते जुट बोला था कि उसने पॉन नहीं देखा हैं, लेकिन इस बार उसने सर्च में पॉन देखना बन कर दिया हैं, फिर जॉन लंच के दोरान अपनी फैमिली को भी बता देता हैं कि उसका बारबरा के साथ ब्रेक अप हो गया है और ये सुनकर उसके पैरेंट उस पर गुस्सा करने लगते हैं लेकिन उसकी शिष्टर उसे सपोर्ट करते हुए कहती हैं कि बारबरा एक अच्छी लड़की नह और वो उसे मैनुप्लेट कर सकी और इसी कारण से बारबरा जॉन के लाइक नहीं थी एस उनकर जॉन को काफी अच्छा लगता हैं कि उसकी बेहन उसके साथ हैं कुछ दिनों बाद जॉन बारबरा से मिलता हैं और उससे माफ़ी मांगता हैं पौन वाली बात को छुपाने क बारबरा उससे कहती हैं कि उसने सिरफ एक चीज मांगी थी जिसमें वो फैलो गया है ये सुनकर जॉन कहता है कि उसने उससे कई सारी चीजे मांगी थी और वो अपनी लाइप को अपने हिसाब से जेना चाता है और फिर बारबरा वहाँ से चली जाती है और जॉन से कहती हैं क वो उससे दोबारा कॉल ना करे अब जॉन दोस्तों के साथ पहले की तरह ज़्यादा टाइम भी दाने लगता है और अब उसने पॉन देखना भी बिल्कुल बंद कर दिया था और दुसी तरफ ओइस्टर को भी डेट करने लगता है भले ही वो उससे उम्र में काफी ज़्यादा बढ़ी थी लेकिन वे दोनों एक दुसरे को काफी अच्छी तरह से समझते थे और यहाँ पर फिल्म का दिया एंड हो जाता है